निःशुल्क राशन लेने वालों के लिए एक बड़ी खबर जारी हो चुकी है। अगर आप भी निःशुल्क राशन लेते हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, सरकार द्वारा नया अभियान फिर से शुरू किया जा रहा है। अगर आप भी एक ration card धारक हैं तो दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि काफ़ी व्यक्तियों को यहाँ पर बड़ा झटका लगने जा रहा है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि नए अभियान के अनुसार अब काफ़ी लाभार्थियों के ration card को निरस्त कर दिया जाएगा। दोस्तों, आपको अगर अपना ration card बचाना है तो आपको क्या-क्या कार्य करने हैं वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, जो कि केंद्र सरकार द्वारा भी वह नियम लागू किए गए हैं। अगर आप उन नियमों का पालन नहीं करते हैं तो दोस्तों आपका ration card निरस्त हो सकता है। तो चलिए जान लेते हैं संपूर्ण जानकारी। आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धारित नियमों के अनुसार, यानी कि जो व्यक्ति गांव में रहते हैं या फिर शहर में रहते हैं, उन सभी के लिए दोस्तों कुछ नियम निर्धारित किए गए हैं जिसका पालन करना सभी व्यक्तियों को अनिवार्य है, चाहे वह शहरी इलाके से हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र से। दोस्तों, पात्रों को अंत्योदय एवं पात्र ग्रस्त श्रेणी के ration card जारी किए गए हैं, यानी कि चाहे वह शहरी क्षेत्र से हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र से हो, सभी को ration card प्रदान किए गए हैं, जिससे सभी व्यक्ति निःशुल्क राशन भी ले पा रहे हैं। दोस्तों, अधिनियम का उद्देश्य गरीब परिवारों को ही इस योजना में शामिल करना और उन्हें लाभ देना है। आपको बता दें कि डीएसओ सुनील कुमार सिंह ने बताया है कि अगर किसी कार्ड धारक की मृत्यु हो जाती है या फिर उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाती है, यानी कि अगर वह पहले से दोस्तों किसी बीमारी से ग्रस्त हैं और वह अच्छे हो जाते हैं, स्वस्थ हो जाते हैं और वह गरीबी रेखा से ऊपर आ जाते हैं, या फिर दोस्तों उनके बच्चों की नौकरी लग जाती है, उनके बच्चों को नौकरी मिल जाती है, या फिर वह इनकम टैक्स करते हैं, इनकम टैक्स के दायरे में आते हैं, तो ऐसे में दोस्तों सरकार द्वारा अपात्र घोषित किए जा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप पहले गरीबी रेखा से नीचे यापन करते थे या फिर आपके परिवार में आप किसी बच्चे की नौकरी लग चुकी है, तो दोस्तों ऐसी स्थिति में लाभार्थियों के ration card को सरकार निरस्त कर सकती है, क्योंकि दोस्तों नए नियमों के अनुसार जिनके परिवार में गवर्नमेंट जॉब है उनको राशन नहीं दिया जाएगा, उनका ration card नहीं बनेगा। साथ ही सत्यापन के लिए टीमों का गठन किया है। सत्यापन टीम में राजस्व, पंचायत राज, नगर विकास और आपूर्ति विभाग के कर्मचारियों को शामिल किया गया है, जो दोस्तों अपात्र व्यक्तियों के ration card को निरस्त करेगी और दोस्तों सभी व्यक्तियों के ration card का सत्यापन करेगी। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि सत्यापन के दौरान अपात्र को चुना जाएगा और उनके ration card को दोस्तों निरस्त किया जाएगा। अगर दोस्तों आपको पता है कि आप अपात्र की श्रेणी में आते हैं तो दोस्तों आप स्वयं अपना ration card समर्पित कर सकते हैं। यानी कि अगर कार्ड धारक की आमदनी तय मानक से अधिक हो गई है, जैसे कि दोस्तों टैक्स पे करने लगे हैं या फिर चार पहिया गाड़ी है, इनकम टैक्स के दायरे में आ रहे हैं, तो ऐसे कार्ड धारक स्वयं ही अपना ration card समर्पित कर सकते हैं। दोस्तों डीएसओ ने बताया है कि सत्यापन के दौरान पात्र पाए गए लोगों के ration card निरस्त किए जाएंगे। यानी कि जो यहाँ पर नया अभियान चलाया जा रहा है वे दोस्तों ration card निरस्त को लेकर किया जा रहा है। अब दोस्तों फिर से यह अभियान शुरू हो चुका है। हालांकि पहले भी सरकार ने अभियान चलाया है, जिन व्यक्तियों को नौकरी मिल चुकी है या फिर जिनके परिवार में गवर्नमेंट जॉब है, चार पहिया गाड़ी है और भी दोस्तों कई प्रकार के यहाँ पर साधन हैं जो नियमों के खिलाफ हैं। तो दोस्तों अगर आप एक ration card धारक हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।